Haii Guys, आज के इस video में हम बात करेंगे मोबाइल फ़ोन warrienty को लेके, वारंटी का जो टर्म एंड कंडीशन है उसको लेके, वारंटी में आप कौन-कौन से पार्ट को कैसे कैसे रिप्लेस कर सकते हो, किस पार्ट को आपको कितना टाइम लगेगा और कैसे आपको वारंटी जो है Claim करना है, सारी चीज़ों के बारे में इस video में बताऊंगा। और कई बार क्या होता है कि वारंटी कई फ़ोन में Claim होना चाहिए बट वहाँ पर Claim नहीं हो पाता है। कई बार जो servicecenter वाले होते हैं वो स्कैम कर देते हैं, या फिर जो कस्टमर होता है उनकी जान उनको जो है जानकारी नहीं होता है, या फिर कई बार जो है फ़ोन में वारंटी Claim नहीं होना चाहिए फिर भी जो है वारंटी Claim हो जाता है। तो सारी चीज़ों के बारे में इस video में एक एक करके बात करेंगे। तो आप अगर इंटरेस्टेड हो इस टॉपिक के बारे में तो मेक श्योर इस video को एंड तक देखते रहना, और हाँ, चैनल पर नए आए हो तो चैनल को Subscribe करके ही जाना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस इंटरेस्टिंग video को। गाइस, जितने भी सारे मोबाइल फ़ोन ब्रांड है सभी ब्रांड में जो है एक साल का वारंटी मिलता है सारे फ़ोनों में, और जो उसमें जितने भी सारे एसेसरीज मिलते हैं उनमें सिक्स मंथ का वारंटी जो है मिलता है। तो सिक्स मंथ के अंदर में कोई भी एसेसरीज अगर ख़राब होता है तो उसे फ्री ऑफ कॉस्ट के साथ में आप servicecenter में जाकर रिप्लेस करवा सकते हो, चेंज करवा सकते हो, और उसमें आपको एक पैसा भी देना नहीं पड़ेगा। अगर हम बात करें जो मेन मोबाइल फ़ोन होता है उसमें किस तरीके का प्रॉब्लम आए तो आप जो है servicecenter में जाकर रिप्लेस करोगे फ्री ऑफ कॉस्ट के साथ में। तो फ़ोन में अगर कोई भी मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट होता है या फिर ऑटोमेटिकली कोई भी प्रॉब्लम जो है फ़ोन में आता है, चाहे वो डिस्प्ले के प्रॉब्लम हो, चाहे मदरबोर्ड के प्रॉब्लम हो, चाहे भी किसी भी पार्ट्स किसी भी प्रोडक्ट के ऊपर में अगर मैन्युफैक्चरिंगली कोई भी डिफेक्ट आता है या फिर ऑटोमेटिकली कोई भी प्रॉब्लम आता है फ़ोन के ऊपर में, तो उसे ईजीली आप जो है रिप्लेस करवा सकते हो, रिपेयर करवा सकते हो, और servicecenter वाले आपसे एक भी पैसा चार्ज नहीं करेंगे। अगर हम बात करें Software से रिलेटेड प्रॉब्लम के बारे में, तो कई बार जो है क्या होता है कि फ़ोन को जो है कई बार हम जो है लॉक कर देते हैं और उस लॉक को जो है हम भूल जाते हैं, या फिर बहुत सारे ऐसे भी लोग हैं जो कि अपना खुद का ईमेल आईडी भी याद नहीं कर पाते हैं। तो ऐसे लोग अगर अपने फ़ोन को लॉक कर देते हैं और वो ये चाहते हैं कि servicecenter में जाके उस लॉक को जो है फ्री ऑफ कॉस्ट के साथ में खोल दें या फिर Software से रिलेटेड कोई भी काम को करवा दें, तो वो जो है बिल्कुल पॉसिबल नहीं होता है। अगर आपके फ़ोन में अगर लॉक वगैरह है और उसे आप फ्री ऑफ कॉस्ट के साथ में servicecenter में जाके खोलना चाहते हो तो वो जो है नहीं हो पाता है, उसके लिए आपको उनको चार्ज पे करना पड़ेगा। अगर आपका फ़ोन जो है एक्सीडेंटली गिर गया है, टूट गया है, तो उस केस में आप जब servicecenter में जाते हो वहाँ पे रिपेयर करवाते हो तो वहाँ पे आपको फुल्ली पेमेंट करना पड़ेगा, जितना भी उसका चार्जेस होगा रिपेयरिंग का उसको आपको पे करना पड़ेगा, वहाँ पे कोई भी वारंटी जो है Claim नहीं होगा। अगर आप अपने फ़ोन के साथ में इंश्योरेंस को लिए हो, इंश्योरेंस करवाए हो अपने फ़ोन का, तो वहाँ पे आपको इंश्योरेंस जो कंपनी है उससे जो है फिफ्टी परसेंट अमाउंट जो है मिल जाएगा आपके फ़ोन को रिपेयर करवाने का, और फिफ्टी परसेंट अमाउंट जो है आप खुद से पे करके servicecenter में जो फ़ोन है उसको ठीक करवा सकते हो, और उसमें भी नेक्स्ट टाइम आपको वारंटी जो है कवर नहीं होगा। ठीक है, एक बार अगर आप servicecenter में काम करा देते हो तो उसके बाद में उसमें जो है वारंटी नहीं बचता है अगर आप एक्सीडेंटली फ़ोन को गिराते हो तो।
अगर आपके फ़ोन में मैन्युफैक्चरिंगली कोई भी डिफेक्ट आता है या फिर ऑटोमेटिकली कोई भी प्रॉब्लम आता है और उसे आप servicecenter में जाके ठीक करवाते हो तो उसके बाद में भी आपको एक साल का वारंटी जो है उस फ़ोन में Claim होगा। नेक्स्ट टाइम कोई भी प्रॉब्लम अगर उस फ़ोन में आता है तो वो जो है फ्री ऑफ कॉस्ट के साथ में आप servicecenter में जाके काम करवा सकते हो। अभी हम बात करते हैं कि वहाँ पे servicecenter में आप कोई भी फ़ोन को रिपेयर करने के लिए देते हो तो वहाँ पे आपको कितना टाइम लगेगा और कितना चार्जेस आपको जो है पे करना पड़ेगा। तो यहाँ पे servicecenter वालों का चार्जेस जो है थोड़ा सा ज़्यादा होता है, डिपेंड टू जो लोकल मार्केट होता है, और servicecenter में आपको ओरिजिनल जो पार्ट्स है, ओरिजिनल जो प्रोडक्ट है वो मिलता है। तो यहाँ पे टाइम कितना लगेगा वो मैं आपको सबसे पहले बताता हूँ। तो यहाँ पे आपके नियरेस्ट में कोई भी छोटा मोटा servicecenter है, जैसे कि अभी के टाइम पे हर एक एरिया में, हर एक स्मॉल से स्मॉल सिटी में आपको servicecenter देखने को मिल जाते हैं। तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप आपके एरिया के जो भी छोटे मोटे servicecenter होते हैं उनमें आप ना जाके कोई बड़ा सा जो servicecenter होता है वहाँ पे आप जाइए। जैसे कि यहाँ पे कोई स्मार्ट सिटी हो गया या फिर आपके आसपास में जो भी नियरेस्ट में बड़ा servicecenter, बड़ा जो सिटी होता है वहाँ पे जो बड़ा servicecenter होता है वहाँ पे जाके आप अपना काम को करवाइए। क्योंकि आप अगर स्मॉल servicecenter में जाते हो तो वहाँ पे सबसे पहले तो आपके फ़ोन का जो पार्ट्स है वो अवेलेबल होगा ही नहीं, और वो लोग जो है आपको टाइम देंगे दो चार दिन का, बट वो लोग जो है आपको बीस पच्चीस दिन तक लगा देंगे आपके फ़ोन को रिपेयर करके देने के लिए। तो यहाँ पे मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ कि आप बड़े से बड़ा जो सिटी होता है वहाँ पे जाके आप अपना फ़ोन को रिपेयर करवाइए। वहाँ पे पार्ट्स की अवेलेबिलिटी होता है, वहाँ पे आपको इंस्टेंटली आपका जो काम है वो करके दे दिया जाएगा और आप जो है उससे अपना फ़ोन को इंस्टेंटली चला सकते हो। वही आप अगर छोटे मोटे कोई servicecenter में काम कराने के लिए देते हो तो वहाँ पे जो है पार्ट्स को ऑर्डर करना पड़ता है, पार्ट्स को मंगाना पड़ता है, फिर वो लोग जो है मंगाते हैं और आपके फ़ोन में लगाते हैं और फिर आपको देते हैं। तो ये सारे प्रोसेस में जो है बीस से पच्चीस दिन जो है निकल जाते हैं। तो गाइस ये थे कुछ इन्फॉर्मेशन मोबाइल फ़ोन वारंटी को लेकर। फिर भी कोई भी सवाल या फिर सुझाव है तो नीचे कमेंट में या फिर Instagram पे ऊपर मुझे पूछ सकते हो। आज के लिए बस इतना है guys, thank for watching, thank you.